प्रोजेक्ट किस्से कविताएँ में आपका स्वागत है। आज आपके सामने एक विषय पर अपने विचार प्रस्तुत कर रहा हूँ और विषय है ख्वाहिशें पूरी, परवरिश अधूरी। प्राचीन समय का यदि हम विश्लेषण करें तो पाएँगे कि हमारे पूर्वजों के पास साधन कम थे, भटकाव कम थे और उनके पास समय ही समय था अपनों की बात सुनने का, उनके साथ जुड़कर रहने का और एक दूसरे का ध्यान रखने का। पहले जीवन जीने के लिए जरूरतें बहुत कम थी। अपनी इच्छाओं, अपनी ख्वाहिशों को पूरा करने की होड़ ना समान थी और हम अपने स्व को बचाए रखने में सफल थे। समय बदलता गया और सुविधा संपन्न हम उन सब के लुत्फ उठाने में इतना खो गए कि हमारा समय कम होता चला गया। चमक दमक बढ़ती चली गई और चारों ओर आकर्षणों के सशक्त जाल ने हमें इस कदर जड़ कर दिया कि हम वह न रहे जो हम थे। पहले घोड़े बेचकर गहरी नींद सोने वाली उक्ति सत्य चरितार्थ होती थी और अब सुख, चैन, नींद सब कुछ खो चला है। जीवन भगवान द्वारा दिया गया अद्भुत वरदान है, जिसे हर कोई व्यक्ति अपने ही ढंग से समझता है व जीता भी है। काम, क्रोध, लोभ, मोह व अहंकार आदि हमारे ऐसे शत्रु हैं जो हमें पल भर के लिए भी नहीं छोड़ते। मन में सुंदरता भी है, असुंदरता भी, राम भी है, रहीम भी और रावण भी। ये मन ही तो है जो हमारे भीतर तरह तरह की उचित अनुचित ख्वाहिशें पैदा करता है और प्राय अनियंत्रित घोड़ों की तरह भटकाता भी है। हमारे ऋषियों, मुनियों व साधकों ने स्पष्ट कहा है कि स्वयं को जीतना है तो पहले मन को वश में करो, उस पर विजय पाओ, तब जाकर संसार के वास्तविक सौंदर्य को पहचान सकते हो। अन्यथा संसारिक संबंधों का कोई अर्थ नहीं रह जाता। परंतु आज दुखद स्थिति यह है कि हम मन को समझ नहीं पा रहे और व्यक्ति त्रिशंकु सा खबाहिशों के जाल में इस कदर उलझ गया है कि वह वह बन गया है जो उसे कभी न होना चाहिए था। उसके हिंसक नाखून निकल आए हैं। वह हिंदू बन गया है, मुसलमान बन गया है, उसके इर्द गिर्द दलाल आ गए हैं, मंडल कमंडल आ गए हैं और वह घोटालों में ही घोटालों में फंसता चला गया है, कभी बोफोर्स तो कभी हवाला तो कभी चारा बनकर।
मन के भटकाव की कथाएँ तो आदिकाल से सुनते आ रहे हैं हम। जीवन में कम से कम आकर्षण होने के लिए के उपरांत भी कोई ऐसा त्यागी पुरुष अवश्य था इस समाज में, जिसने वरदान में मिले अपने अमर फल को भर्तृहरि को सौंपकर स्वयं को धन्य समझा था। और उसी फल के कारण व्यक्तिगत वासनाओं व स्वार्थपरता की पूर्ति के लिए उस न्यायशील पराक्रमी राजा भर्तृहरि को राज्य त्याग कर संन्यास भी लेना पड़ा था। ख्वाहिशें मायाजाल समान महाठगनी ही कहलाती हैं। समय बदल सकता है, परंतु उनका स्वभाव, उनका आचरण नहीं बदल सकता, जो शाश्वत है। मन तो हमेशा से भटकता रहा है, परंतु अपने अहम की पुष्टि के लिए अब से बढ़कर आकर्षक परिवेश व स्थितियाँ पहले कभी न थी। अब सब कुछ बदल गया है, अर्थात व्यक्ति बदल गया है, पारिवारिक सदस्यों का संसार बदल गया है। पहले बड़े बुज़ुर्ग श्रद्धा व सम्मान का विषय थे, चाहे धन उनके पास ना था। हर शाम उनके वरद हस्त का आशीष पाने के लिए परिवार के सभी सदस्य उनके पास बैठते हैं। जबकि आज आधुनिक सुविधा भोगी हम समय नहीं निकाल पाते हैं अपनों की बात तो छोड़ दे स्वयं को सुनने के लिए भी। हमारे पास समय नहीं है। अब बड़े बुज़ुर्ग अकेले हो गए हैं, उस, उनके बाद आई पीढ़ियाँ भी अकेली हो गई हैं और बच्चे तो और अधिक अकेले हो चुके हो गए हैं और खो गए हैं ख्वाहिशों के आगोश में। प्रायः सुना जा गया है कि आधुनिक यंत्रों से में बच्चे इस कदर डूब जाते हैं कि माँ बाप को सुनने का उनका मादा, उनका धैर्य लुट सा गया है और अपने जनक, जननी को अपशब्द कहने में उन्हें शर्म महसूस नहीं होती। माँ बाप को भी समझना होगा कि उन्हें बच्चों को क्या देना है, क्या नहीं, उनकी क्या सीमाएँ हैं और लक्ष्मण रेखा को पार करने का अधिकार उन्हें कदापि नहीं। आज का संसार क्या बन गया है समझ नहीं पाते, क्योंकि सुख सुविधाओं व वैभवों को पीछे के पीछे पागल हो गए हैं हम। हमारा सुख चैन लुट गया है, हम छीना झपटी में अधिक विश्वास करने लगे हैं और बिना किसी परिश्रम के अधिक से अधिक धन बटोरना चाहते हैं, संपदाएँ जोड़ना चाहते हैं। हमें दूसरों का वैभव लूटने की लालसा रहती है। ऐसे में भ्रष्टाचरण, व्यभिचार आदि का घुसाना हमारे जीवन में अति सहज यानी एक आम सी बात हो चली है। प्रायः देखा सुना जाता है कि लूटने की चाहत में बहन अथवा भाई ने घर के सर्वे सर्वा संरक्षक से ज़बरदस्ती वसीयत पर हस्ताक्षर करवा लिए।
हमेशा याद रखना चाहिए कि गुरु नानक देव व भगवान कृष्ण ने वेदोर जैसे सहज, सामान्य व पुरुषार्थी व्यक्तियों के घर साग सब्ज़ी रूपी भोजन करना पसंद किया, क्योंकि वहाँ परिश्रम से अर्जित भोजन परोसे जाने की संभावना थी। उन्हें लूट घसूट से, अन्याय से इकट्ठे किए गए धन से परोसे जाने वाले भोजन के सेवन को उचित नहीं माना। अतः उनका आमंत्रण अस्वीकार कर दिया। उनका संदेश स्पष्ट था, प्रेरक भी, और यही परवरिश संबंधी हमारा लक्ष्य होना चाहिए। आधुनिक वैज्ञानिक युग में हमने इतनी प्रगति कर ली है कि हर दूसरे दिन नए नए आविष्कार हो रहे हैं। नए नए यंत्र विकसित हो रहे हैं और हमारी ख्वाहिशें आसमान की ओर उड़ान भरने लगी हैं। हम उन्हें पाने की क्षमता रखते हैं या नहीं, ये महत्वहीन है, परंतु वे किसी भी कीमत पर हमारे पास होनी चाहिए। इसलिए छात्रों की जेब में अथाह धन के साथ साथ अत्याधुनिक मोबाइल, बड़ी सी गाड़ी व अन्य सुविधा भोगी वस्तुएँ नहीं हैं तो माँ बाप की खैर नहीं। प्राय अध्यापक प्रधानाचार्य के सामने माता पिता का गिड़गिड़ाना उनकी विवशता बखान करता है। वे प्रायः कहते हुए सुनते मिलते हैं, हम क्या करें, हमारी यह सुनता ही नहीं। यदि बच्चा आजकल माता पिता की नहीं सुन पा रहा है तो समझ लें कि उनकी परवरिश में कहीं कमी रह गई है, जिन्हें उन्हें जी जान से सुधारना होगा, अन्यथा परिणाम विकटतम हो सकते हैं। यदि ऐसी परवरिश फलती फूलती रही तो निश्चित ही हम पतन की गहराई, गहरी खाई में खो जाएँगे। मानव को समझना होगा, संभलना होगा, क्योंकि गिरकर संभलना ही ज़िंदगी का वास्तविक नाम है और वास्तविक विकास भी।